नमस्कार, मैं हूं लक्ष्मण सिंह राठौड़ और आप देख रहे हैं Jaivardhan News. अभी हम राजसमंद झील किनारे खड़े हैं। तूफान के बाद में लगातार बारिश का दौर जारी है और राजसमंद झील में पानी की आवक बरकरार है। अभी बताया जा रहा है कि तासोल जो पुलिया है वहां पर ढाई फीट की चादर चल रही है और पानी राजसमंद झील में लगातार आ रहा है। कल रात तक लगभग साढ़े पाँच फीट इस झील में पानी था और अभी बढ़कर दस फीट के करीब हो गया है और अभी भी पानी लगातार इसमें आ रहा है। और यह 2017 के बाद पहली बार हुआ है जब एक ही रात में लगभग साढ़े चार फीट पानी की आवक राजसमंद झील में हुई है। और आप पीछे जैसे इस झील का नज़ारा विहंगम देख सकते हैं। और अभी सुबह से ही झील में जो गेज बढ़ा है, इस पानी को देखने के लिए बड़ी तादाद में लोग यहाँ आ रहे हैं। वैसे मॉर्निंग वॉक के लिए आते हैं, लेकिन फिर भी जो झील में पानी आया है उसकी उत्सुकता लोगों में अलग ही देखी जा सकती है। हमारे साथ में अभी गोविंद जी हैं। सर, आप आए हो तो सुबह से क्या चहलकदमी यहाँ देखी?
यहाँ पर दूर दूर से लोग आ रहे हैं। अपार खुशी है कि प्रभु श्री के चरणों में जो है बिना किसी प्रार्थना के देखो छप्पर फाड़ के ठाकुर जी ने दिया है। सब जगह विनाश हो रहा है, पेड़ पौधे उखड़ रहे हैं, ये उखड़ रहे हैं, लेकिन हमारे राजसमंद का सौभाग्य है कि जलधार बाही है और ये झील का जल स्तर लगभग दस फीट और भी बढ़ने वाला है, तैयारी है।
ये बिपरजॉय तूफान ने हर जगह तूफान मचाया है, हर जगह तबाही का हालत है, लेकिन राजसमंद में देखे ना कि यहाँ राजसमंद में खुशी का माहौल है।
और ठाकुर जी के चरण, ये सब ब्रजभूमि है, ये महाराणा प्रताप की भूमि है और ये ब्रज जिनको राजा राज सिंह जी लाए, श्रीनाथ जी द्वारकाधीश प्रभु, उधर एकलिंग नाथ, चार भुजा नाथ, इनकी मेहरबानी है, उनके आशीर्वाद के बिना ये संभव था ही नहीं। सब प्रशासन ने पूरी तैयारी कर ली थी, विनाश होगा, ये होगा, लोगों में भय था कि खंबे गिरेंगे, पेड़ गिरेंगे, लेकिन देखो प्रभु की मेहरबानी, ये ब्रजभूमि है और ठाकुर जी को हम प्रणाम करते हैं कि किसी प्रकार का कोई विनाश यहाँ पर नहीं हुआ है। उल्टा ये जो राजसमंद हमारे यहाँ की जीवन रेखा है, किसानों की, नगरवासियों की, सभी के चेहरे खिले हुए हैं। छोटे छोटे बच्चे कहाँ कहाँ से उठ उठ के आ रहे हैं कि चलो झील देखने चले, पापा मम्मी नाना नानी। और यहाँ के वीडियो जो है इवन पूरे देश के अंदर जा रहे हैं, व्हाट्सएप से जुड़े हुए हैं, इवन फॉरेन तक ये जा रहे हैं कि हमारे राजसमंद झील का नज़ारा देखिए, पूरे राजस्थान के अंदर तबाही हुई है, लेकिन अपने झील के अंदर ये जो पानी आया, ये ब्रजभूमि है, ये प्रभु की मेहरबानी है कि हमारा सौभाग्य है कि ये जल जो है हमारे झील के अंदर बराबर अभी आवक बनी हुई है और आए।
वाकई यार ये जो तूफान है राजसमंद ज़िले के लिए खुशियाँ लेकर आया है और लगातार पानी की आवक जारी है।
Thank you sir.
उधर बाघेरी बांध में भी करीब डेढ़ फीट की चादर चल रही है और नंदसमंद बांध है वहाँ पर भी पानी लगभग अभी 19 फीट के करीब हो गया है। ये अभी जो लगातार पानी आ रहा है, नदी तीनों उफान पे हैं, मुख्य रूप से बनास नदी हो, गोमती नदी हो या चंद्रभागा आमेट की, तीनों ही नदियाँ उफान पे हैं। तो अभी क्या लग रहा है राजसमंद झील में कितना पानी आ जाएगा?
साहब प्रभु द्वारकाधीश जी एवं प्रभु चारभुजा नाथ की मेहरबानी से मानसून से पूर्व शायद राजसमंद झील में पहली बार अपने इतिहास में मानसून से पूर्व ऐसी बारिश हुई है और ऐसी बारिश होकर के जो राजसमंद झील में एक ही रात के अंदर छः फीट पानी जो बढ़ा है और संभावना ये है कि शायद झील मानसून से पूर्व ही छलक सकती है। तो हम तो ये प्रभु चारभुजा नाथ एवं द्वारकाधीश जी की मेहरबानी मानते हैं कि राजसमंद वालों के लिए बहुत ही खुशियों की चीज़ है कि ऐसा एक तूफान उठा जिससे पूरा देश घबरा रहा था कि गुजरात के बाद में राजस्थान में तबाही मचाएगा और तबाही के अंदर हमारा राजसमंद जिला भी रेड अलर्ट में जारी किया गया था। लेकिन यहाँ मेवाड़ के चार धाम जिन्होंने अपनी रक्षा करते हुए केवल पानी ही पानी चारों तरफ किया कि खुशहाली हो जाए पानी से, जो पानी से थोड़ा हम परेशान थे, चारों तरफ कुएं में पीने पीने के पानी की समस्याएं थी। पिछले दिनों देखो आप, दस रोज़ पहले पेपरों में आपकी न्यूज़ थी, भला गांव में पानी की समस्या है, टैंकर लगाया जाए, वहाँ पानी की समस्या है। मेवाड़ के धाम चारों ने सुना और चारों तरफ पानी पानी कर करके और ये जो पानी की किल्लत थी गर्मी के अंदर इसको ख़त्म की। हम तो ये ठाकुरों की मेहरबानी मानते हैं कि मेवाड़ के चारों धाम ने मेहरबानी की कि एक तूफान आया और तूफान से कोई भी विनाश नहीं कर करके और तूफान से पानी ही पानी किया। इसलिए हमें खुशी की बात है और राजसमंद झील की सौभाग्य की बात है हम लोगों के लिए हम उस झील के ऊपर हैं जहां पहली बार हमने मानसून से पूर्व इतना पानी देखा। रात को भी हम यहाँ आए थे इरिगेशन गार्डन के ऊपर, जब छः से नीचे माइनस छः से नीचे चल रहा था पानी, और अभी जब हम देखने आए तो दस पानी चल रहा है। और ऐतिहासिक पल हमारे लिए, एक रात में हम इतना पानी तालाब में भरा हुआ देख रहे हैं। अभी भी तीनों नदियाँ उफान पर हैं और झील भरने की पूरी संभावना है। प्रभुओं से हम यही प्रार्थना करते हैं कि झील भरे जब तक ही इससे ज़्यादा तूफान और पानी का आवक नहीं होवे कि जिससे किसी गांव वालों को नुकसान होवे और पशुधन को नुकसान होवे। हम प्रार्थना ही करते हैं इस तरीके से चले कि ज़्यादा उफान नहीं देते हुए किसी का भी नुकसान नदी नहीं करे।
चलो, बहुत बहुत धन्यवाद अग्रवाल जी। जैसे देखा आपने माहौल किस तरह से सभी लोगों में एक तरह से उत्साह है, लगातार पानी आ रहा है और तीनों ही नदियां अभी उफान पर चल रही हैं। सभी नदी तालाब एनिकट उसमें भी पानी आया है और ये मानसून से पहले जो पानी पानी आया है इस तूफान के ज़रिए लोगों में काफ़ी खुशी लेकर आया है। और हमारे साथ में और भी हैं। आपका क्या नाम है?
पूजल विजयवर्गीय।
अच्छा, क्या लग रहा है जैसे अभी सुबह आपने दो दिन से बारिश का मौसम सुना है कि बिल्कुल झील में पानी आ रहा है, चौतरफा पानी पानी,
लग रहा है कि इस बार झील वापस भर के चलेगी चादर।
तो लोगों में काफ़ी खुशी दिखी जा रही है चारों तरफ।
बिल्कुल, हम तो खुद भी शिव जी के मंदिर आए थे, पर उत्साह था कि देखें कि झील में कितना पानी आ गया है, तो वो देखने के लिए ही आए हैं अभी। तो देखकर बहुत अच्छा लग रहा है, उम्मीद है भर जाएगी इस बार।
हाँ, तो एक ही दिन में लगभग जैसे साढ़े चार फीट पानी केवल रात में आ गया है, तो क्या लग रहा है कितना पानी अब और आ जाएगा?
इस बार भरने की संभावना है, पूरी है।
चलो, ये दो हज़ार
चार नाथ से यही प्रार्थना है कि भर के चादर चले।
चलो, लोगों में ये मुख्य रूप से जो चार धाम है, चारभुजानाथ, द्वारकाधीश प्रभु श्रीनाथ जी, और इनके प्रति एक आशा है। लोग भी ये प्रार्थना कर रहे हैं कि झील में ज़्यादा से ज़्यादा पानी आए और जभी सभी जो जल स्रोत हैं वे लबालब हो जाएं। ये ज़रूर है कि कोई पब्लिक को, आम जन को कोई नुकसान नहीं हो। हमारे साथ में और भी लोग हैं। आप क्या लग रहा है, क्या झील देखने आए हो?
हाँ झील देखना है।
क्या लगा, कितना पानी आया है क्या?
हाँ पाँच फीट बोल रहे हैं ना, पहले कितना था, पाँच फीट के लमसम था, एक रात में पाँच फीट आया है।
हम्म। इससे पहले कभी ऐसा एक ही दिन में इतना पानी कभी आया?
हाँ आया था ना, दस फीट आया था जब एक रात में।
2017 में।
हाँ उससे पहले तो मेरे को ध्यान नहीं, मैं यहाँ थी भी नहीं।
उससे पहले? चलो, 2017 में एक ऐसे हालात बने थे कि लगभग चार दिन में राजसमंद झील छलक गई थी। उस समय भी इसी तरह गोमती नदी उफान पर आ गई थी और पूरे वेग पर गोमती नदी बही थी। तब पूरे राजसमंद झील यहाँ लगभग चौवालीस साल बाद में छलकी थी और अभी लगभग पचास साल बाद फिर लोगों को ये उम्मीद है कि राजसमंद झील फिर छलकेगी। आप जुड़ रही है Jaivardhan News के साथ। धन्यवाद।